महाराज जी राधे राधे, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी मेरी जिंदगी का लक्ष्य क्या है, मैं उसको कैसे ढूंढूं? बहुत भटक रहा हूँ, कुछ समझ नहीं आता, क्या जीवन व्यर्थ हो जाएगा? महाराज जी कुछ ज्ञान चाहिए।
हाँ, बड़ी कृपा हुई है जो आपके अंदर ये प्रश्न जागृत हुए हैं। हम जीवन मुक्त होने के लिए आए हैं। हर योनियों में हमने वही सब भोग भोगे जो हमारे अंदर चाहत है। मिल जाए, रुपया मिल जाए, ऐसा मकान हो जाए, ऐसा ऐसा ऐसा, तो मैं सुखी हो जाऊंगा। ये माया की वृत्तियां हैं। जो तुम सोच रहे हो उससे ज्यादा किसी के पास है, पर वो भी सोच रहा है, वो भी तृप्त नहीं है। विश्व में, ब्रह्मांड में कहीं भी किसी, मान लो आप तो अपने को जानते हैं केवल, और सही पूछो तो अपने को भी नहीं जानते, केवल शरीर और वासना को समझ पा रहे हैं, अपने स्वरूप को तो नहीं जानते ना आप। भगवान का भजन नहीं तब तक कभी किसी को तृप्ति नहीं है, न धन से, न भोगों से, न पद से, न किसी से। एक अशांति है, एक अधूरापन है, एक भय है कि सब छूट जाएगा, आज नहीं तो कल छूट जाएगा। हम मुक्त होने के लिए आए हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, इनकी गुलामी से मुक्त होने के लिए आए हैं। हम शरीर के राग से मुक्त होने के लिए आए। ये हमारा रहने का स्थान है, ढांचा। जैसे हम मकान नहीं है, मकान को बोलते हैं मेरा मकान, इसको बोलते हैं मेरा शरीर। मैं शरीर तो नहीं कोई बोलता ना, मेरा बोलता है ना। तो जैसे मेरा मकान, ऐसे मेरे रहने का स्थान है, मैं तो ये नहीं हूं। अब इसके अंदर पहुंचते हैं तो मेरा मन आता है, मैं मन नहीं हूं, आता है ना। आज मेरा मन उदास है, के अंतर्गत आया, जैसे शरीर ऐसे ही अंदर का मन, बुद्धि, चित्तांकार, सूक्ष्म शरीर, और तीसरा है स्वभाव, कारण शरीर। बोले यार इस व्यक्ति का स्वभाव बहुत गंदा है। तो कहता देखो मेरा स्वभाव ऐसा ही है। वो भी मेरा बोला, मैं नहीं बोला, मैं स्वभाव नहीं बोला, मेरा स्वभाव बोला। तो तीनों शरीर, स्थूल सूक्ष्म कारण, ये मैं नहीं, तो मैं हूं कौन? वह यही जानने के लिए आए हो, भगवत प्राप्ति के लिए आए हो। अब मन जब निर्मल हो जाता है, बुद्धि जब निर्मल हो जाती है, तो इसी से हम भगवत साक्षात्कार कर लेते हैं। अभी मलिन मन है, तो शीशा तो है पर गंदा है तो प्रतिबिंब नहीं दिखाई देगा। इसीलिए भगवान ने कहा निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। अब हमें पहले मन की सफाई करनी है। गंदगी क्या चढ़ी है? यही काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर, ये गंदगी चढ़ गई हमारे मन में। उतने ही आपका मन धुलता चला जाएगा। ये साबुन और जल दोनों चाहिए ना, केवल साबुन ही से साबुन लगा दिया, अब जले नहीं तो कैसे?
तो सत्संग और नाम जप, ये दो है मन की धुलाई के लिए। रोज सत्संग सुनो और नाम जप करो। तो सत्संग तुम्हें अच्छे आचरण बताता है, बुरे आचरणों का त्याग बताता है। तो बुरे आचरण त्याग दो, अच्छे आचरण करो, नाम जप करो, तो जैसे जैसे हृदय निर्मल होगा, साधन धाम मोक्ष कर द्वारा पाए न जे परलोक संहारा। सो परत्र दुख पावई, सिर धुनि धुनि पछताए, काल ही कर्म ईश्वर ही मिथ्या दोष लगाए। रोज हमारी आयु नष्ट होती चली जा रही, चालीस वर्ष पचास वर्ष व्यतीत हो, पचास वर्ष नहीं, अपने लोग देखो, कोई पैंतालीस का, कोई पचास का, कोई पच्चीस का, कोई तीस, इतने वर्ष व्यतीत हो गए, हाथ कुछ लगा नहीं। शुरुआत जहां से हुई थी वही अब भी है, फिर मर जाएंगे, ये कब तक चलता रहेगा? ये रोकने आए हैं हम, इस क्रम को रोकने आए हैं, जन्म मरण के चक्र को रोकने आए। पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जननी जठरे शयनम, इसको रोकने आए हैं। कैसे रुकेगा? सत्संग और नाम जप। साधन को हरि भजन है, कै सत्संग सहाय। सत्संग तुम्हारा साथी सहयोगी होगा और तुम्हें पार करेगा नाम। अब नाम जप नहीं है तो फिर पार नहीं हो सकते। तो कि प्रभु मुझे ये ज्ञान दे दो, मैं जानना चाहता हूं कि मैं कौन हूं, आप कहाँ हो मेरे हृदय में, ये मैं पाना चाहता हूं। यही है दशांगुलम शास्त्र शीर्खा पुरुखा सहस्राक्षा सहस्त्रपात सभूमिग्वं सर्वतस्प्रत्वात्यतिष्ठत दशांगुलम। देखो यहां से नापो, चार चार आठ और दो, ये दशांगुलम, नाभि से हृदय, इसे कहते हैं हृदय। यहां भगवान का वास है। यंत्रों में ताकत ही नहीं उस अविनाशी को पकड़ने की। तभी तो कहते हैं कि चाहे जितना विज्ञान बढ़ गया हो, मन का आज तक अल्ट्रासाउंड कोई कर ही नहीं सकता। मन का, परमात्मा का तो जाने दो, जीवात्मा का जाने दो, मन है ना सबके, दिखावे ढांचे का कर सकते हो, पांच भौतिक स्थूल ढांचे का, इसके आगे नहीं। तो इसके आगे जो होता है वो योग से होता है। नाम जप करो, नाम बहुत बड़ा योग है। नाम जप करो, सत्संग सुनो, अच्छे आचरण करो, बुरे आचरणों का त्याग करो, आगे का रास्ता दिखाई देने लगेगा।